Hello student, my name is Shweta from Green Park Senior Secondary School. जैसे कि हमने पिछले वीडियो में आपको भाषा, लिपि और व्याकरण का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करवाया था, उसमें हमने आपको भाषा की परिभाषा और भाषा के प्रकार बता दिए थे। अब हम आगे चलेंगे। अब आगे है लिपि। कुछ शब्द समय हमें अपने मुख से ध्वनियों का उच्चारण करते हैं कि कुछ बोलते समय हम अपनी ध्वनि मुख से ध्वनियों का उच्चारण करते हैं। उन ध्वनियों को लिखने के लिए हर ध्वनि का एक संकेत निश्चित किया गया है। मतलब जब हम कुछ बोलते हैं अपने मुख से, मतलब अपने मुँह से जो भी बोलते हैं उसमें से कुछ ध्वनियों का उच्चारण होता है। उन ध्वनियों को लिखने के लिए हर ध्वनि का एक चिन्ह निश्चित किया गया है। मौखिक ध्वनि को लिखकर प्रकट करने के लिए निश्चित किए गए संकेत को लिपि कहते हैं, अथवा कि किसी भी भाषा के लिखने की विधि को लिपि कहते हैं। किसी भी भाषा को लिखने की विधि को लिपि कहते हैं। संसार में अनेक भाषाएं बोली जाती है। हर भाषा की अपनी अपनी लिपि होती है। संस्कृत और हिंदी की लिपि देवनागरी है तथा अंग्रेजी की लिपि रोमन है। हिंद उर्दू और फारसी की लिपि फारसी है और पंजाब भाषा की लिपि गुरुमुखी है। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत सरकार द्वारा हिंदी दिवस की राज्य भाषा घोषित की गई है। जैसे कि हमारे पता है कि चौदह सितंबर को हम हिंदी दिवस मनाते आए हैं। अब हम हैं व्याकरण मतलब ग्रामर, इसकी डेफिनेशन स्टार्ट करेंगे। व्याकरण वह शास्त्र है, व्याकरण वह शास्त्र है जो भाषा को शुद्ध रूप से लिखने व बोलने बोलने, लिखने एवं पढ़ने का बोध कराता है। मतलब ग्रामर मतलब व्याकरण, व्याकरण का वह शास्त्र है, व्याकरण वह शास्त्र है जो भाषा को शुद्ध लिखने और बोलने और पढ़ने का बोध कराता है। अर्थात मतलब हमारा जो शुद्ध बोलना, लिखना और पढ़ने का बोध कराता है उसको हम व्याकरण कहते हैं। अर्थात किसी भी भाषा को सुगठित या शुद्ध रूप से लिखना के जो नियम सिद्धांत होते हैं, मतलब किसी भी भाषा को सुगठित मतलब संगठित मतलब अच्छी तरह से लिखना, शुद्ध रूप मतलब बिल्कुल शुद्ध रूप में लिखना, वो नियम सिद्धांत होते हैं, उन्हें हम भाषा का व्याकरण कहा जाता है। उन्हें उस भाषा का व्याकरण कहा जाता है। व्याकरण में भाषा की अशुद्धियाँ, त्रुटियाँ आदि की ओर संकेत करके उन्हें शुद्ध रूप से लिखने के नियम बनाए जाते हैं, जैसे कि वर्ण, शब्द, पद और वाक्य व्याकरण के अंग हैं। व्याकरण के अंग कौन-कौन से हैं? वर्ण, शब्द, पद और वाक्य व्याकरण के अंग हैं। अब इसका आप देखिए अभ्यास प्रश्न एक्सरसाइज। पहले आप अपने ये क्वेश्चन देखेंगे, अपने विचारों को अभिव्यक्त देने के माध्यम है। अपने विचारों को अभिव्यक्त देने का माध्यम है। जो अपने विचारों को अभिव्यक्त मतलब अपने विचारों को बता सकते हैं, उसको हम क्या कहते हैं? भाषा। क्या कहते हैं? भाषा। जैसे कि अपने विचार दूसरों के सामने व्यक्त करना का माध्यम क्या है? वो भाषा है। दूसरा है, अपने विचारों को व्यक्त सब बोलकर या श्रुत अपने कानों से सुनकर समझ जाता है, उसे भाषा का रूप होता है। वो कौन सा होता है? जो अपनी भाषा को व्यर्थ मतलब जो अपन बोलते हैं मतलब अपने विचारों को व्यर्थ करना मतलब अपने विचार अपन बोल के, जब बोलकर और श्रोता मतलब सुनने वाला, श्रोता यानी जो सुनता है, उसने अपने कानों में सुनकर, उसने अपने कानों से सुनकर समझ लिया, वह भाषा का कौन सा रूप होता है? मौखिक रूप मौखिक रूप से ही वो सुन पाता है। भाषा के भेद, भाषा के कितने भेद होते हैं? भाषा के दो भेद होते हैं। भाषा के कितने भेद होते हैं? दो भेद होते हैं। आज आपको हमने लिपि और व्याकरण की परिभाषा समझाई है। उसके बाद में हमने आपको बहुकाल्पनिक प्रश्न करवाए हैं। ये तीन प्रश्न करवाए हैं। ये आपको अपनी अपनी कॉपी में होम टास्क में करना है। आगे का वीडियो में हम आगे की आपको बताते रहेंगे। धन्यवाद।